इस वीडियो में हम सॉल्व करते हैं question number 19 exercise 7.2 chapter number 7 integrals class twelfth maths NCERT. Last video में हम 7.2 के 1 से 18 तक जो है क्वेश्चन सॉल्व करें हैं, जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी। तो करते हैं क्वेश्चन नंबर 19। इंटीग्रेट e की power two x minus one denominator में e की power two x plus one d x, इसे इंटीग्रेट करना है हमें। 7.2 जो एक्सरसाइज है integration by Substitution पर है, तो इसे सॉल्व करते हैं हम। तो सबसे पहले हम सॉल्व करने के लिए 7.2 के अंदर सब्सटीट्यूट करना पड़ता है कोई ऐसा फंक्शन जिसका डेरिवेटिव वहां पे प्रेजेंट हो। बट यहाँ पे e की पावर टू एक्स है, हम इस e की पावर टू एक्स को ब्रेक करते हैं। तो सोल्यूशन मैं कर रहा हूँ, इंटीग्रेट e की पावर x इंटू e की पावर x, बेसिस सेम रहा तो पावर ऐड होती है, अगेन e की पावर टू एक्स होता है। रिमेनिंग वन डिनोमिनेटर में भी सेम e की पावर x इंटू e की power x plus one operator d x, basis same है, पावर ऐड होती है, लॉ ऑफ इंडाइसेस है ये। अब क्या कर रहा हूं मैं, अब यहाँ ऊपर से और नीचे से जो है e जो है कॉमन ले रहा हूं। तो इंटीग्रेट e की पावर x में कॉमन लेने के बाद यहाँ से e की पावर x मिला मुझे, माइनस यहाँ पे वन है, यहाँ से भी e की पावर x कॉमन हो गया है, तो ये टोटली जो होता है वन बाई ई की पावर x होता है। और डिनोमिनेटर में भी जो है e की पावर x में कॉमन ले रहा हूँ, e की पावर x कॉमन लेने के बाद ये क्या होता है, यहाँ पे e की पावर x होता है प्लस वन बाई ई की पावर x होता है, इनटू ऑपरेटर क्या है dx। ये integration का साइन जरा बड़ा करो। अब इसे, अब यहाँ से जो है e की पावर x, e की पावर x कैंसिल होता है, तो रिमेनिंग क्या बचता है यहाँ पे, integration e की power x minus one upon e की पावर x है। e की पावर x अगर ऊपर लिए तो पावर जो है माइनस होती है, e की पावर माइनस x, डिनोमिनेटर में यहाँ से e की पावर x है प्लस वन बाई ई की पावर x है, तो ई एक्स, e की पावर x ऊपर ले रहे तो पावर जो है माइनस होती है, तो यहाँ से e की पावर माइनस x ऑपरेटर ये dx है। अब ये क्या, ये बेसिकली ये आई है। अब हम जो है यहाँ पे जो है पुट करना है हम, ये जो डिनोमिनेटर में है e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x, इसको मैं यहाँ पे जो है t पुट करता हूँ। वो इसलिए कि t पुट करने के बाद फिर डिफरेंशिएट करने के बाद ये जो है कैंसिल होता है। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा, पुट करना है। पुट कर रहा हूं मैं e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स को जो मैं यहाँ पे t जो है पुट कर रहा हूं मैं डिनोमिनेटर में। सेकंड स्टेप क्या होता है, इसे डिफरेंशिएट करना होता है x के रेस्पेक्ट में, differentiate with respect to x। e की पावर x का क्या होता है, गोल्डन फार्मूला है, e की पावर x का e की पावर x होता है डिफरेंशिएशन में और integration में, e की पावर x का e की पावर x। अब यहाँ पे ये प्लस है, मैं इसको पहले माइनस लिख रहा हूँ, e की पावर माइनस एक्स का e की पावर Minus x. Again minus x का माइनस होता है तो ये प्लस जाके माइनस हो गया। फिर यहाँ आर एच एस में क्या है, टी, टी है, एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ये हो गया d t over d x हो जाएगा। अब हमें क्या है, एक्स डी एक्स लेना है। डी एक्स अगर यहाँ पे लिए हम तो ये क्या हुआ है, d x is equal to d t upon में ये जो पूरी वैल्यू डिनोमिनेटर में आती है ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स। ये जो है इसे आप सपोज करो ए और इसे जो है आप बी सपोज कंसीडर करो। आप इस ए और इस बी को जो है इस आई में रखते हैं हम। इस आई में जो है, इस आई में जो है ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स को हम टी पुट करें हैं, यहाँ पे टी रखना है और डी एक्स की वैल्यू भी अपने पास ये है। ए और बी को जो है इसमें पुट करना है तो रखते हैं हम इंटीग्रेट ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स डिनोमिनेटर में इसको क्या पुट करें हैं हम, इसको जो है टी पुट करें हैं तो यहाँ पे टी लेते हैं। डी एक्स कितना है अपने पास, डी एक्स अपने पास यहाँ पे है डी टी ओवर ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर ई माइनस ई की पावर माइनस एक्स। तो डी टी की मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे, वैल्यू क्या है डी टी अपॉन में ई की पावर एक्स माइनस ई की power minus x minus x. अब यहां से देखना है कैंसल आउट क्या होता है, ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स ये और ये कैंसल होता है तो रिमेनिंग क्या बचता है, integrate one upon t into d t. बहुत ये तो फार्मूला है, कौन सा फार्मूला है, वन बाई एक्स का integrate one by x d x क्या होता है, लॉग मॉड एक्स होता है। तो सीधा सीधा ये क्या हुआ, ये log mod t plus some constant value c है। टी जो है टी हम पुट करें हैं, घर से वैल्यू नहीं लाए तो टी की वैल्यू रखते हैं हम। टी क्या है हमारे पास यहाँ पे, ये है वैल्यू, तो वैल्यू रखते हैं हम, तो क्या होगा ये लॉग मॉड टी की वैल्यू क्या है, ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x plus some constant value c. ये फाइनल आंसर है। वीडियो को जो है पॉज करके इसे नोट करो, पहले यहां से यहां तक, देन फिर यहां से यहां तक। तो करते हैं question number 20 exercise 7.2 integrate e की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स डिनोमिनेटर में ई की power two x plus e की power minus two x d x है, इसे इंटीग्रेट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं, जो डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है इसको हम टी पुट करते हैं। तो फर्स्ट स्टेप जो है पुट कर रहा हूं मैं, पुट ई की पावर टू एक्स प्लस ई की पावर माइनस टू एक्स को जो है मैं टी जो है पुट कर रहा हूँ। जो डिनोमिनेटर में है उसको मैं यहाँ पे टी पुट किया और इसे जो है मैं सपोज करा equation number A. Then second step क्या होता है, इसे डिफरेंशिएट करना होता है एक्स के रेस्पेक्ट में। Differentiate with respect to x. E की पावर टू एक्स, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स ही होता है, ई की पावर टू एक्स है तो ई की power two x. Again two x का क्या होता है, एक्स के रेस्पेक्ट में टू होता है, ये टू।
यहाँ पे e की पावर माइनस टू एक्स है तो e की पावर माइनस टू एक्स होता है। अगेन माइनस टू एक्स का माइनस टू होता है तो ये प्लस जाके यहाँ पे माइनस, ये माइनस टू आया। Is equal to R H S में टी है, एक्स के, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो d t over d x हो गया। अब हम क्या करते हैं, अपने को डी एक्स लेना है, डी एक्स अगर यहाँ पे भेजे तो ये मल्टीप्लाई होता है और ये यहाँ डिनोमिनेटर में आता है। तो मुझे यहाँ से डी एक्स मिला, मुझे यहाँ से डी एक्स क्या मिला, यहाँ से डी टी अपॉन में क्या आया, ये टू, टू में साथ ही साथ टू भी कॉमन ले रहा हूं, तो ई की पावर टू एक्स माइनस ये टू था कॉमन लेने के बाद यहाँ पे ई की पावर माइनस टू एक्स आया। इसको जो है कंसीडर करो, इसको आप सपोज करो इक्वेशन इसको बी कंसीडर करो, ए और बी है अपने पास, इस ए और इस बी को जो है यहाँ पे रख देना है और ये इंटीग्रेट हो जाएगा। तो रखते हैं वैल्यू इंटीग्रेट ई की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स जैसे का वैसा डिनोमिनेटर में ई की power two x plus e की पावर माइनस टू एक्स को जो है हम यहाँ पे टी पुट कर देते हैं। तो सीधा सीधा यहाँ पे मैं टी ले रहा हूँ, टी dx की वैल्यू कितनी है सॉल्व करने के बाद dx की वैल्यू ये है अपने पास, dx कितना है अपने पास dt, dt over two e की पावर टू एक्स माइनस ई की power minus two x, minus two x cancel हो गया। तो रिमेनिंग क्या बचा है यहाँ पे integrate one upon t into d t over two बचा। ये टू जो है वन बाई टू ये कांस्टेंट है, integration के बाहर होता है, जिसको मैं यहाँ पे करता हूँ। तो रिमेनिंग क्या बचा है यहाँ पे one by two integrate one upon t into d t, क्योंकि वन बाई टू जो था कांस्टेंट है, integration के बाहर आया। अब इसे जो है सेम है जैसे नाइनटीन में करें हम, तो सीधा सीधा one by integrate one by x d x formula है, क्या है formula one by x d x, formula क्या है यहाँ पे log mod x plus some constant value c, ये फार्मूला अपने को पता है ये। तो सीधा सीधा यहाँ पे वन बाई टू जैसे का वैसा आता है log mod t plus some constant value c. अब टी की वैल्यू रखना है, टी हम ये पुट कर देते हैं, तो सीधा सीधा ये one upon t log mod t क्या है हमारा यहाँ पे ई की पावर टू एक्स प्लस ई की power minus two x plus some constant value c, answer आ गया हमारे पास। तो वीडियो को जो है पॉज करके इसे अच्छे से जो है ये यहाँ से यहाँ तक है, फिर इसके बाद का स्टेप यहाँ पे है, इसे नोट करो।